Hello everyone, welcome to Maths Vidya. First question है हमारे पास, if a power x is equal b, b power y is equal c and c power z equal a, हमें x, y और z की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हमें a x power b दे रखा है, a power x equal b के है और b power y equal c के है। अगर हम b की पावर y कर दें, यहाँ भी y both side power y, तो by की वैल्यू है हमारे पास c, ये हो जाएगा c, ये हो जाएगा a x y बराबर c के। अब c की पावर z दे रखी है तो बोथ साइड z power कर देते हैं, तो a x y z equal c z की वैल्यू दे रखी है a। अब यहाँ बेस सेम है, इक्वल का साइन है, तो पावर्स भी इक्वल हो जाती हैं। यहाँ पावर वन होगी, ये हो जाएगा x y z equal one, और इसके हमें वैल्यू फाइंड करनी है एक्स वाई जेड की, तो आंसर आ जाएगा वन। ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा करेक्ट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वह छोटी से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो चार, पांच, छह, पंद्रह और अठारह से पूर्णतः विभाजित हो। हमें स्मॉलेस्ट परफेक्ट नंबर फाइंड करना है जो इन नंबर से डिविजिबल हो। तो इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, या तो हम बाय ऑप्शन करें या फिर एलसीएम से करें। तो पहले हम बाय ऑप्शन देखते हैं फिर एलसीएम से करते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है हमें आठ सौ। हमें ऐसा नंबर चाहिए जो इन नंबर से डिविजिबल भी हो और ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर हो। तो आठ सौ किसी का स्क्वायर नहीं होता, तो ऑप्शन फर्स्ट गलत हो जाएगा। ऑप्शन सेकंड दो सौ पच्चीस, ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर होता है, ये पंद्रह का स्क्वायर होता है, लेकिन ये फोर से डिवाइड नहीं होता, इन नंबर से डिवाइड होना चाहिए, तो ये ऑप्शन भी गलत। ऑप्शन थर्ड है हमारे पास नौ सौ, नौ सौ तीस का स्क्वायर होता है और ये इन सभी नंबर से डिवाइड भी होता है, तो थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन फोर्थ तीन सौ इकसठ, ये उन्नीस का स्क्वायर होता है, लेकिन तीन सौ इकसठ फोर से डिवाइड नहीं होता, तो ऑप्शन फोर्थ गलत, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा थ्री, ये हमारा आंसर होगा। अब हम इस क्वेश्चन को एलसीएम से करते हैं, तो हम इनका एलसीएम लेते हैं। टू पे ये हो जाएगा टू, ये फाइव, ये थ्री, ये फिफ्टीन और ये नाइन। फिर ये थ्री पे ये हो जाएगा two five one five three, फिर ये हो जाएगा फाइव पे two one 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 three, तो एलसीएम हो जाएगा two multiply three multiply five multiply two multiply three. हमें चाहिए परफेक्ट स्क्वायर नंबर, पूर्ण वर्ग संख्या। तो दो हमारे पास दो बार आ रहा है, तीन भी हमारे पास दो बार आ रहा है, लेकिन जो पांच है वो एक बार आ रहा है, तो इसे पांच से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हो जाएगा हमारे पास नौ सौ और ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हमारा करेक्ट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास under root five power minus five by two multiply root five power minus three by two. हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो हमें पता है कि बेस सेम है और मल्टीप्लाई का साइन है, तो बेस सेम हो मल्टीप्लाई का साइन हो तो पावर्स ऐड हो जाती हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास under root five power minus five by two, add करना है तो ये माइनस है तो माइनस हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू। तो यहां से ये हो जाएगा अंडर रूट फाइव पावर, इनको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एट बाई टू, ये कैंसिल आउट, यहाँ पे आ गया माइनस का फोर, ये हो जाएगा under root five power minus four. अब इस रूट को हटा के हम वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कैंसिल आउट, ये हो जाएगा टू, हमारे पास आ जाएगा फाइव पावर माइनस टू और इसे हम लिख सकते हैं one by five power two और ये हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी फाइव। ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, किसी वस्तु को बहत्तर हजार रुपए में बेचने पर किसी व्यक्ति को बीस परसेंट का लाभ होता है तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। हमें एसपी दे रखा है बहत्तर हजार और प्रॉफिट दे रखा है बीस परसेंट और हमें फाइंड करना है सीपी। इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, या तो हम इसे फॉर्मूले से करें या फिर एक बिल्कुल आसान तरीका है, वो पहले वो तरीका देख लेते हैं। जो हमें प्रॉफिट दे रखा है बीस परसेंट, प्रॉफिट हो या लॉस हो वो हमेशा सीपी पे होता है, क्रय मूल्य पे होता है। तो बीस परसेंट का मतलब है बीस बटा सौ। कोई सौ रुपए की चीज है उस पे बीस रुपए प्रॉफिट लगा के उसने एक सौ बीस की बेची है, तो एसपी और सीपी, सीपी है जो हमारा वो सौ रुपये है और जो एसपी है वो हो जाएगा एक सौ बीस रुपये। हमें एसपी की वैल्यू दे रखी है बहत्तर हजार, तो ये हो जाएगा बहत्तर हजार। ये इसके छह सौ गुना है, अगर हम इसको डिवाइड करें तो छह सौ आएगा, तो इसे अगर हम छह सौ से मल्टीप्लाई करें तो हमारा आंसर आ जाएगा, ये हो जाएगा साठ हजार और ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट बनेगा। अब हम इसे फॉर्मूले से देख लेते हैं।
तो अब हमें सीपी फाइंड करना है और एसपी दिया है, तो फॉर्मूला होता है CP equal SP multiply hundred divide by hundred plus profit, और लॉस दिया हो तो यहां आ जाएगा हंड्रेड माइनस लॉस। ये सीपी निकालने का फॉर्मूला है अगर हमें एसपी दिया हो, और अगर हमें सीपी दे रखा हो एसपी निकालना हो तो फॉर्मूला होता है SP equal CP multiply hundred plus profit, profit दे रखा है तो प्रॉफिट डिवाइड बाय हंड्रेड, और अगर लॉस दे रखा हो तो हंड्रेड माइनस लॉस। ये दोनों फॉर्मूले हैं। अब इसमें हमें एसपी दे रखा है और सीपी निकालना है, ये फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो एसपी की वैल्यू है हमारे पास बहत्तर हजार multiply hundred divide by profit दे रखा है सौ प्लस बीस, ये हो जाएगा एक सौ बीस, ये कैंसिल आउट और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास छह हजार और आंसर आ जाएगा हमारे पास साठ हजार। तो ये हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट बनेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, यदि 25 आदमी किसी फसल को 60 दिनों में काट सकते हैं तो 10 आदमी उसी फसल को कितने दिन में काटेंगे। तो हमारे पास 25 आदमी है और 60 दिन में किसी फसल को काट सकते हैं, तो कुल काम के लिए 60 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये हो जाएगा हमारे पास 1500। कुल काम आ गया हमारे पास, टोटल वर्क आ चुका है 1500। और हमें चाहिए 10 आदमी उसी फसल को कितने दिन में काटेंगे, तो 1500 काम है और आदमी कितने हैं हमारे पास 10, तो 10 से डिवाइड कर देंगे, ये हो जाएगा 150। तो 10 आदमी उस फसल को 150 दिन में काटेंगे, तो ऑप्शन नंबर 4 हमारा करेक्ट बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास root eight plus two root eight plus two root eight plus up to infinity. तो इस क्वेश्चन में हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, या तो हम इसे x मानकर सॉल्व करें जो काफी लेंथी हो जाता है, इतना टाइम नहीं होता एग्जाम में, लेकिन इसकी एक शॉर्ट ट्रिक है, वो शॉर्ट ट्रिक देख लेते हैं। हमें ऐसे दो नंबर्स बताने हैं जिनकी मल्टीप्लाई करने पे 8 आए और जिनका डिफरेंस 2 हो, तो वो नंबर होते हैं हमारे पास 2 और 4। इनकी मल्टीप्लाई करें तो 8 आ रहा है और इनका डिफरेंस भी 2 है। तो अगर यहां प्लस का साइन हो तो जो बड़ा नंबर होता है वो हमारा आंसर हो जाता है, इसका आंसर हो जाएगा 4। और अगर यहां माइनस का साइन होता तो जो छोटा नंबर है 2, ये हमारा आंसर हो जाएगा, लेकिन यहां प्लस का साइन है तो 4 हमारा आंसर होगा, ऑप्शन नंबर 4 हमारा करेक्ट बनेगा। तो अगर वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।